बच्चों, माँ भगवती को प्रणाम करते हुए आज के इस वीडियो को प्रारंभ करती हूँ। पिछले वीडियो में मैंने आपको आवश्यकताओं के वर्गीकरण के बारे में बताया था, जिसमें अनिवार्य आवश्यकताओं के बारे में विस्तार से चर्चा की थी और ये बताया था कि अनिवार्य आवश्यकताएं भी तीन प्रकार की होती हैं। पहला है आपका जीवन रक्षक आवश्यकताएं, दूसरा है निपुणता रक्षक आवश्यकताएं और तीसरा है प्रतिष्ठा रक्षक आवश्यकताएं। तो इस वीडियो को देखने से पहले आप उन वीडियो को देखोगे तो आपको बात अच्छी से समझ में आ जाएगी। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी आरामदायक आवश्यकताएं। ये उस तरह की वांट्स हैं, उस तरह की नीड्स हैं जिनकी पूर्ति करने से हमें सुख मिलता है, व्यक्ति को सुख मिलता है, आराम मिलता है, कार्यकुशलता में वृद्धि होती है, मन प्रसन्न होता है। तो इस तरह की आवश्यकताएं आरामदायक आवश्यकताएं कहलाती हैं। और इसके लिए, इनको पूरा करने के लिए व्यय की गई राशि से प्राप्त होने वाली संतुष्टि या तो व्यय से की राशि से अधिक होती है अथवा बराबर होती है, परंतु किसी भी दिशा में कम नहीं होती है। ये कहलाती है आरामदायक आवश्यकताएं। अब देखो, जब व्यक्ति का आवश्यकताओं, अनिवार्य आवश्यकताओं की पूर्ति हो जाता है तो व्यक्ति क्या करता है, किसके, किस तरफ भागता है? वो भागता है आरामदायक आवश्यकताओं की तरफ। मान लो आपके घर में एक चारपाई है, इससे आपका काम चल रहा है, लेकिन आपको लगता है यार चारपाई तो है, एक पलंग होता है, पलंग पर एक गद्दा होता है, इसके लिए हम कुछ पैसे खर्च करते हैं, सही है? तो कौन सी आरामदायक आवश्यकता कहलाती है। अधिक सर्दी पड़ती है, एक स्वेटर से भी आपका काम चल जाता है, लेकिन क्या लगता है कि अरे एक स्वेटर की जगह पर अगर दो स्वेटर होता, एक शॉल हो जाता है, एक मफलर हो जाता है, एक स्कार्फ हो जाता है, पैरों में जुराबे हो जाती, मोजे हो जाते, अच्छा जूता हो जाता, आरामदायक होता है। चलने को तो आप हवाई चप्पल से भी चल सकते हो पहाड़ों पर, लेकिन अगर आपके पास पहाड़ पर चढ़ने के लिए उसी तरह का आपके पास एक जूता हो तो पहाड़ पर चढ़ना आसान होता है ना? हाँ या नहीं? आसान होता है। इसी प्रकार से सर्दी का मौसम है, आपके पास ठंडे का मौसम है, आपके पास एक स्वेटर है, अब उसी को धोना, उसी को सुखाना, उसी को पहनना, उसी को रोज़ रोज़ करना, इंसान थक जाता है, उसे उसकी पूर्ति हो रही है। लेकिन अगर उसके पास स्वेटर के साथ साथ शॉल भी हो, घर में प्रवेश करें तो हीटर भी हो, बिस्तर पर सोने जाए तो मखमली रजाई भी हो, आरामदायक है या नहीं? तो आरामदायक आवश्यकताओं की पूर्ति व्यक्ति तब करता है जब उसकी अनिवार्य आवश्यकताओं की पूर्ति हो जाती है और इसको करने से मन प्रसन्न होता है। इसको किए बगैर व्यक्ति जिंदा तो रह सकता है, लेकिन उसकी आवश्यकताओं की जो पूर्ति है वो नहीं कर सकता है, ठीक है। अब देखो, आरामदायक आवश्यकताओं की पूर्ति से क्या होता है, व्यक्ति को आराम और सुख पहुंचता है, कार्य क्षमता में वृद्धि होती है, रहन सहन का स्तर जो होता है ऊंचा होता है और उसको बहुत सुखद अनुभूति होती है जब उसका आरामदायक आवश्यकताओं की पूर्ति हो जाती है। ऐसे जैसे एग्जाम्पल बताऊँ, खाना तो आप चूल्हे पर भी बना सकते हो ना, बनाते हो या नहीं? हाँ या नहीं बनाते हो ना? हमें भी ज़रूरत पड़ता है तो हम भी चूल्हे पर खाना बनाते हैं। लेकिन अगर हमको गैस मिल जाती है खाना पकाने के लिए तो कितना आराम हो जाता है। साथ में कुकर रहता है, मिक्सी रहता है, तो हमारा काम और भी आसान हो जाता है। तो पौष्टिक भोजन, मौसम के अनुरूप अनुकूल वस्त्र, आने जाने के लिए बढ़िया वाहन, घरेलू महिलाओं के लिए, गृहिणी के लिए समय शक्ति बचत करने के उपकरण, चिकित्सक के लिए कार, स्कूल जाने वाले बच्चों के लिए अगर साइकिल हो, पैदल ना जा करके बच्चा साइकिल से जा रहा है, तो ये किसके अंतर्गत गिने जाते हैं? ये गिने जाते हैं आरामदायक आवश्यकताओं के अंतर्गत गिने जाते हैं। इसके बाद तीसरी आवश्यकता कहलाती है विलासिता संबंधी आवश्यकताएं, लग्जरियस वांट्स इसको कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम? लग्जरियस वांट्स, विलासिता संबंधी आवश्यकताएं। जिस अगर आपकी देखो अनिवार्य आवश्यकताओं की पूर्ति हो गई, आरामदायक आवश्यकताओं की पूर्ति हो गई, तो अब क्या लगता है व्यक्ति को? विलासिता करें, लग्जरी, गाड़ी लग्जरी होनी चाहिए। एक चेन से भी काम चल सकता है, हालांकि ये चेन भी हम, हमारी किस में आती है, इसके, इसके पहनने नहीं पहनने से हमारे कार्य क्षमता में कोई वृद्धि नहीं होगी, कोई कमी नहीं होगा, नहीं पहने कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बड़े हार नहीं पहनेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अंगूठी नहीं पहनेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कार्य क्षमता में कोई गिरावट नहीं आएगी। लेकिन व्यक्ति की आवश्यकताओं की पूर्ति करनी है तो वो कहेगा कि हमारे पास तो बहुत महंगी गाड़ी होनी चाहिए, आलीशान बंगला होना चाहिए, सिल्क की एक नहीं दस दस साड़ियाँ होनी चाहिए, हर दिन मैं अलग अलग साड़ी पहन करके जाऊँ, एक नहीं सौ चप्पल होना चाहिए। ये क्या है? ये है विलासिता संबंधी आवश्यकताएं, जिसकी पूर्ति ना हो तो कार्य क्षमता में कोई वृद्धि नहीं होती है, लेकिन पूर्ति नहीं होती है तो मन दुखी होता है, अरे यार एक बाल आलीशान बंगला नहीं है, होना चाहिए था, अरे एक बढ़िया सा कार होना चाहिए, बी एम डब्ल्यू कार तो ऐसे स्को स्कोडा की भी होती है, मारुति का भी होता है, तीन लाख की, चार लाख की, पाँच छः लाख की भी कार होती है, लेकिन मेरे पास महंगी बीस पच्चीस लाख की गाड़ी होनी चाहिए। ये विलासिता है।
यदि इन आवश्यकताओं की संतुष्टि न की जाए तो व्यक्ति को न तो दुख का ही अनुभव होता है और न ही कार्य क्षमता में किसी तरह की उसकी कमी आती है। अगर वास्तव में देखोगे तो जो विलासिता संबंधी आवश्यकताएँ हैं, लग्जरीज वांट्स है, ये इन आवश्यकताओं के पीछे व्यक्ति की भोगवादी प्रवृत्ति निहित रहता है। आमोद प्रमोद की भावना निहित रहती है। व्यक्ति आनंद के साथ साथ आमोद प्रमोद मनोरंजन के लिए वो चाहता है कि विलासिता संबंधी हमें आवश्यक आवश्यकताओं की पूर्ति हो। हार तो एक से भी हार से काम चल जाएगा, लेकिन दो दो हार चाहिए, तीन तीन हार चाहिए, क्यों चाहिए भाई हार? हार विलासिता के लिए चाहिए और किसके लिए चाहिए? और देखो, चैपमैन कहते हैं इस संदर्भ में कि विलास की वस्तुएँ वे वस्तुएँ हैं जिनके उपयोग से कार्य क्षमता में कोई महत्वपूर्ण वृद्धि नहीं होती है, बल्कि कभी-कभी तो व्यक्ति को व्यक्ति की कार्य क्षमता को घटा भी देता है। एक एग्जाम्पल बताती हूँ मैं। जैसे महँगी सिल्क की साड़ी पहन लिया हमने, ठीक है, महँगी है सिल्क की साड़ी, अब उसको पहन करके हम बर्तन तो नहीं मान सकते, खाना तो नहीं पका सकते, पोछा तो नहीं दे सकते, तो क्या हुआ, हमारी कार्य क्षमता में घट वृद्धि हुई कि कमी आई? कमी आई ना, क्योंकि हमारा काम क्या है, झाड़ू पोछा करना, बैठ के पढ़ाना काम नहीं। अगर पढ़ाना काम होता, कहीं जाना काम होता, तब तो सिल्क की साड़ी काम आती, लेकिन हमको खाना पकाना है, पोछे मारना है, बर्तन मांजना है, तो सिल्क की साड़ी हमारे किस काम की है? वो सिल्क की साड़ी हमारे किसी काम की नहीं है, ठीक है। तो कभी-कभी व्यक्ति के कार्य क्षमता में कमी ला देता है। विलासिता संबंधी आवश्यकताओं को भी हम तीन वर्गों में वर्गीकृत कर सकते हैं। पहला है हानि रहित विलासात्मक आवश्यकताएं, दूसरा है हानिकारक विलासात्मक आवश्यकताएं और तीसरा है सुरक्षात्मक विलासिता पूर्ण आवश्यकताएं। हानि रहित वो उन आवश्यकताओं जिनका हम उपभोग करें ना करें तो उससे कोई हमारा हानि नहीं पहुंचेगा। जैसे सिल्क की साड़ी पहन लेना, हमारा क्या हानि हो रहा है? कुछ भी नहीं। गहने हैं हमारे पास, आलीशान बंगला है, दो चार दस प्लॉट हैं, महँगी कार है, उससे मेरे कोई हानि नहीं पहुंच रहा है। तो ये हानि रहित विलासात्मक आवश्यकताएं कहलाती हैं। महँगा टेलीविज़न, उससे मेरे कोई नुकसान नहीं हो रहा है। दूसरा होता है हानिकारक विलासात्मक आवश्यकताएं। उन आवश्यकताओं जिनकी जिनका अगर उपभोग करोगे तो आपको हानि पहुंचेगा, नुकसान होगा। जैसे शराब पीना, लोग महंगे महंगे शराब पीते हैं, सिगरेट पीते हैं और कहते हैं हम हम तो जितना तुमने कमाया उतना तो हमने सिगरेट पी करके धुएँ मुड़ा दिया, धुएँ मुड़ा दिए पैसे हमने। शराब पीना, सिगरेट पीना, पान खाना, गुटखा खाना, खैनी खाना, वेश्यावृत्ति करना, ये सब क्या है? विलासितापूर्ण आवश्यकता है। अगर इसको नहीं करोगे तो कोई नुकसान नहीं होगा, करके अपना नुकसान कर रहे हो, करके अपने अपने आपको गड्ढे में डाल रहे हो।
अपने परिवार को परेशान कर रहे हो, अपनी लाइफ को कम कर रहे हो, अगर इस तरह की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हो। टेलीविज़न देखना कोई गलत बात नहीं, लेकिन रात रात भर जग करके टेलीविज़न देख रहे हो, गलत बात है। इससे आपका धीरे धीरे स्वास्थ्य खत्म होगा। हो रहा है कि नहीं? संतुलित भोजन करना अच्छी बात है, लेकिन आप रोज जाकर के पिज्ज़ा खाओ, बर्गर खाओ, तली भुनी चीज़ें खाओ, डेली डेजर्ट खाओ, धीरे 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 आपका शरीर पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा और फ़ायदा के जगह आप, पर आपको नुकसान पहुंचाएगा। ठीक है? इसके बाद आता है तीसरा, सुरक्षात्मक विलासात्मक आवश्यकताएं। ये वो आवश्यकताएं होती हैं जिनको पूरा करने से व्यक्ति वर्तमान और भविष्य में अपने आप को सुरक्षित महसूस करता है और इनके संग्रह से व्यक्ति को आत्मसंतुष्टि और तृप्ति मिलती है। जैसे गहने हैं, कि नहीं कहते हैं सोना क्या होता है? सोना सुख में काम आता है, सुख का साथी है ना, दुख का साथी है। सोना लोग खरीदते थे पहले जमाने में, मेरी माँ कहती थी सोना क्या है, सोना तो हमारी सहेली है, सोना मतलब ऐसी सोना, सोना मेरी सहेली है। कैसे सहेली है? दुख की साथी है, सुख का श्रृंगार है। कभी कोई आपत्ति विपत्ति आए तो हम ये चेन को लेकर के हम पैसे ला सकते हैं, अपना काम कर सकते हैं। बच्चा बीमार हो गया, कुछ नहीं हो रहा है तो हम कह देते हैं भैया ये चेन रख लो या ये अंगूठी रख लो, अभी पैसे दे दो, हमारे बच्चे को दिखाना है। तो दुख की साथी हो गया। सुख का श्रृंगार है, जब हमारे पास सब कुछ है तो हम चेन भी पहन सकते हैं, कान का भी पहन सकते हैं, हाथ की अंगूठी पहन सकते हैं, हाथों में चूड़ियाँ गोल्ड की पहन सकते हैं। तो सुख का साथी दुख का, दुख का साथी सुख का श्रृंगार होता है। मेरी माँ कहा करती थी, पहले ज़माने के लोग ऐसे ही कहते थे, इसलिए वो खरीदते थे। अगर आपके पास दो चार दस प्लॉट और है तो कभी भी ज़रूरत पड़ा तो उस प्लॉट को आप बेच सकते हैं। दुकान खरीदना है, इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड खरीदना है, बैंक में पैसा जमा कराना है, तो ये आपके सुरक्षात्मक विलासात्मक आवश्यकताएं हैं जिनको जिनको रखने से आपको आर्थिक समय जब आएगा, आर्थिक संकट के समय इनको बेच करके आप धन अर्जित कर सकते हैं। तो आज मैंने आपको आवश्यकता के बारे में विस्तार से चर्चा किया। फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में अगली बातों के साथ। तब तक दो इजाज़त जाने के लिए, ओके बाय, फिर मिलते हैं। क्लास का टाइम हो गया, कॉलेज जा रही हूँ बच्चे, ओके।